अस्सलामुअलैकुम, welcome to Nishi's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ sabja seeds से बने sharbat की रेसिपी। sabja seeds हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है क्योंकि इसमें काफ़ी मिकदार में मिनरल्स और फाइबर्स पाए जाते हैं जो हमारी सेहत के लिए मुफीद है। sabja seeds basil seeds के भी नाम से जानी जाती है और ये अनचाहे wajan ghatayen में भी हमारी मदद करती है। तो आइए देख लें इस हेल्दी ड्रिंक को बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। फोर टेबल स्पून के करीब शक्कर, एक टीस्पून sabja seeds और दो लेमन का जूस निकाल लें। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Nishi's kitchen को और साथ ही बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपको मिले।
सबसे पहले एक बड़े से बोल में ऐड कर ले sabja seeds. अब इसमें शामिल कर ले हाफ कप के करीब पानी। चला दे इसे। अब इसे पंद्रह से बीस मिनट तक इसी तरह भिगो कर रख दे। बीस मिनट हो चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं sabja seeds भिगोने के बाद कुछ इस तरह से दिख रही है। तो चलिए अब हम sharbat बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक जग लिया है, इसमें ऐड कर ले शक्कर, साथ ही ऐड कर ले लेमन जूस। अब यहाँ पे ऐड कर ले हाफ ग्लास पानी। चला दे इसे ताकि शक्कर बहुत अच्छी तरह मेल्ट हो जाए। शक्कर बहुत अच्छी तरह मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम इसमें और पानी शामिल करेंगे। यहाँ पे मैंने डेढ़ ग्लास के करीब पानी शामिल किया है। अब इसे मिक्स कर ले बहुत अच्छी तरह। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लें। सबसे पहले हम ग्लास में आइस क्यूब्स डालेंगे और अब हम इसमें sharbat डालेंगे।
और अब हम इस sharbat में भिगोए हुए सीड्स शामिल कर लेंगे। अब हम इसे सर्व करेंगे। ये हमारी हेल्दी sharbat बनकर तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।